आज हम ये golgappe ka pani बनाएंगे। अगर पानी टेस्टी बना हो तो हम गोलगप्पे के अलावा इसको एक्स्ट्रा पीना पसंद करते हैं। नमस्कार, Dolly Porwal kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ गोलगप्पे के साथ पीने वाला स्पेशल पानी। गोलगप्पे खाना सभी को पसंद है। अगर पानी टेस्टी बना हो तो गोलगप्पे खाने का आनंद ही बढ़ जाता है। इसलिए आज हम बनाने जा रहे हैं टेस्टी, स्पाइसी, थोड़ा खट्टा थोड़ा मीठा गोलगप्पे के साथ पीने वाला पानी। ये मैंने चार चम्मच कुटी हुई खटाई ली है। मैं गर्मियों में कच्चे आम की खटाई बना लेती हूँ, उसी को मैंने ये दरदरा पीस कर तैयार किया था। ये मैंने चार चम्मच खटाई को भिगो दिया था दो तीन घंटे पहले। हम इसका पेस्ट बनाएंगे। ये मिक्सी के जार में खटाई को डाल देंगे। अब हम इसको पीस लेंगे। ये मैंने खटाई को पीस कर पेस्ट बना लिया है और हम इसे निकाल लेंगे। ये मैंने खटाई पीस ली है। अब हम अब हम इसी जार में हरे धनिए का मसाला पीस लेते हैं। ये मैंने पचास ग्राम धनिया को धुलकर साफ कर कर धुल लिया था और इसको थोड़ा सुखा लिया था। काट कर हम इसे डाल देंगे। और ये मैंने छह हरी मिर्च ली है, इनको भी मैंने धुलकर डंठल हटाकर सुखा लिया, इनको भी डाल देंगे। और ये मैंने दो टुकड़े अदरक का टुकड़ा ये भी डाल देंगे। और ये दस काली मिर्च इनको भी डाल देंगे और इनका पीस कर पेस्ट बना लेंगे। ये मैंने हरे धनिया का मसाला पीस लिया है। आज हम गोलगप्पे के साथ पीने वाली तीन तरह का पानी बनाएंगे। सबसे पहले बनाएंगे स्पाइसी और खट्टा पानी। ये पानी बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है। अब हम इसमें ये हरे धनिए का तीन चम्मच पेस्ट डालेंगे।
और ये चार चम्मच khatai का paste, और इसमें दो गिलास पानी, यानी पौन लीटर पानी हो जाएगा ये। एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स अच्छे से करना, अच्छी तरह से मिक्स करें, मसाला सारा मसाला मिल जाए आपस में। नमक कम ज़्यादा हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। ये हमारा स्पाइसी और खट्टा पानी बनकर तैयार है। अब हम मीठा पानी बनाएंगे। मीठा पानी बनाने के लिए मैंने एक बाउल ले लिया है। अब हम इसमें ये दो चम्मच धनिया का पेस्ट, तीन चम्मच khatai का paste, एक चम्मच सौंफ का पाउडर, आधा चम्मच हरी इलायची का पाउडर, जो छोटी वाली हरी इलायची होती है उसका पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक और ये चार बड़े चम्मच चीनी। और इसमें भी पौन लीटर पानी पड़ेगा। ये मैं पौन लीटर पानी डाल दिया है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक इसकी चीनी घुल जाए तब तक इसको हम चलाते रहेंगे। ये चीनी घुल गई है और ये देखो चीनी घुल गई है। ये हमारा मीठा पानी बनकर तैयार है। अब हम बनाएंगे नींबू और हींग वाला पानी। ये हींग, नींबू और हींग का पानी बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है। इसमें धनिया वाला दो चम्मच पेस्ट डालेंगे, और ये दो नींबू का रस और ये दो पिंच हींग। पहले हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हींग घुलने तक। हींग घुल जाए पहले। ये हींग घुल गई है। अब हम इसमें आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर और इसमें भी लगभग पौन लीटर पानी डाल देंगे। और इनको मिक्स कर लेंगे। ये हमारे पानी में बनकर तैयार हो गया है। ये मेरे गोलगप्पे के साथ पीने वाले तीनों तरह के पानी तैयार हैं। ये मैंने खट्टा स्पाइसी पानी बनाया है और ये नींबू और हींग वाला पानी है, ये khatta-mettha pani है। इनको थोड़ा स्वाद बढ़ाने के लिए और सुंदर दिखने के लिए इसके ऊपर हम ये बूंदी डाल देंगे, जिससे जब हम पानी पीते हैं तो जब हमारे मुंह में बूंदी के दाने आते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है टेस्ट, पानी का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ये हमारे गोलगप्पे के साथ पीने वाले पानी तैयार हैं। ये गोलगप्पे के साथ पीने वाला पानी तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करें और मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you. Happy cooking.